पूरी कौम के नजदीक ये न्याय आबिद है, परहेजगार है, जिना हो गया, हमल भी ठहर गया, अब क्या करे?
ओ भाई साहब, लो उसको भी बढ़ा दिया गया।
ये जो इबादत करने वाला मक्कार ये झूठ बोलता है, तुम्हारी बहन से उसने मुंह काला किया, हमल ठहरा, तो उसके बाद उसने मार करके यहीं घर में दफन किया।
हेलो गाइस, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल reaction baba में। मेरा नाम है राम और गाइस आज मैं एक ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो पे रिएक्शन करने वाला हूँ। बड़ा हटके टॉपिक है, मैंने आपको पहले नाम बता देता हूँ। Kis Insan Ke Jism Me Shaitan Aata Hai। तो ऑब्वियस है आप लोगों को पता होगा, बहुत सारे भाई लोगों को कि किसके जिस्म में शैतान आता है और बहुत सारे भाई लोगों को नहीं भी पता होगा, क्योंकि इसको क्लियर किया है मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो लग रहा है देखने में तो, क्योंकि पता चली जाएगा शैतान आना इन the sense के कुछ नेगेटिविटी आना, कुछ गलत ख्यालात आना दिमाग के अंदर, वो सबसे रिलेटेड है। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग हो सकता है, आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। पसंद आए तो शेयर करें दोस्तों के साथ, और आप चाहते हैं आपको ऐसी reaction videos मिलते रहें तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के रिएक्शन में स्टार्ट कर लेता हूं बिना किसी देरी के। Let's play.
मेरे अजीजों, यहां पर उन बच्चियों के लिए मैं कहता हूं कि कुछ ऐसे हालात बनाए जाएंगे, शक्ल और सूरत इस पर कभी मत जाना। फरमाया गया कि एक नौजवान की शक्ल में शैतान आता है, इबलीस लईन एक खूबसूरत नौजवान की शक्ल में आता है औरतों के पास, अच्छे बाल, अच्छा चेहरा, अच्छे कपड़े, जो अपनी तरफ मोह ले।
<laughs> सही बात है,
तो लड़कियां अगर शहवत के साथ उसकी तरफ देखने लग गईं तो फरमाया गया अन-नज़र सहमुन मिन सिहाम शैतान, ये आंख जो है शैतान के तीरों में से एक तीर है। नजर जो पड़ती है शहवत के साथ, जो नजर गई, शैतान वहां तीर चला देता है। जो नौजवान तुम्हें भा गया, ये जरूरी नहीं कि वो इंसान ही है, वो शैतान भी होता है। शैतान कोई लंबे सींग वाला, बड़ी पूंछ वाला, पर वाला नहीं है कि ऐसी शक्ल में आएगा तब तुम डर के भागोगी।
<laughs> सही बात है, कोई भी हो सकता है।
शैतान तो एक अच्छे नौजवान की शक्ल में भी आता है, खूबसूरत लड़कों की शक्ल में आता है, और मर्दों के पास खूबसूरत लड़कियों की शक्ल में आता है।
हम्म, वही मैं बता रहा था, नेगेटिव लोग।
जब ये बहक जाते हैं, गुनाह कर लेते हैं, तब चला जाता है, भाग जाता है। अच्छे अच्छे परहेजगारों की शक्ल में आ जाता है और तुम्हारे ईमान का सौदा करने लग जाता है। मेरे अजीज़, बनी इसराइल की वो हिकायत मुझे याद आती है जिसमें उसने एक बड़े आबिद का तकवा भस्म कर दिया। बहुत बड़ा आबिद नेक, अपने सोमा से निकलता नहीं था। सोमा उसको कहते हैं जहां इबादत करने की जगह होती थी पहले बनी इसराइल में, उसके बाहर वो कभी नहीं निकलता था। चार भाई थे, एक बहन थी करीब में। वो चारों भाई तिजारत के लिए जा रहे थे, बहन अकेली घर में थी। कहा किसके हवाले करके जाएंगे? तो उस आबिद, उस परहेजगार शख्स के पास आए चारों भाई, कहा हम अपनी बहन को छोड़ जा रहे हैं, आप सिर्फ ख्याल रखना, आप नजर रखना।
उसने कहा हाँ ठीक है। वो चले गए। नजर रखने वाला आबिद, नजर रखने वाला आबिद निकलता नहीं था। एक दिन एक बुजुर्ग आए, वो बुजुर्ग यही इबलीस लईन है। आकर के उसने दरवाजे पर कहा कि तेरे भरोसे एक नौजवान लड़की को छोड़ गए हैं, वो घर में बेचारी अकेली पक रही होती है और बहुत ज्यादा उकता जाती है, कभी कभार बात तो कर लो, सो खैरियत तो पूछो। ये अपने सोमे के दरवाजे तक आया बस, और वहां से उसको पुकार करके कहा, वो लड़की अपने दरवाजे पर आई, एक दूसरे को देखा और बातचीत किया, खैर खैरियत पूछा, यहीं तक थी बात। लेकिन शैतान यहीं से अपने काम शुरू करता है। उसके बाद दूसरे दिन यह आबिद और बातचीत शुरू कर दिया। यहां से यह सिलसिला इतना बड़ा कि इसके अंदर इबादतों की जो तलब थी वो कम होने लगी। अभी अपने सोमा से निकल करके उसके घर भी जाने लगा, जा करके घंटों बातचीत करते रहे। वो वक्त भी आया जब उसने उसके साथ जिना भी कर लिया, उस एक नौजवान खातून के साथ, क्योंकि ये शादी नहीं करने वाला था। पूरी कौम के नजदीक ये न्याय आबिद है, परहेजगार है। जिना हो गया और हमल भी ठहर गया। अब क्या करे?
ओ भाई साहब,
नौजवान लड़की के साथ ऐसे मामलात हुए हैं, डरा। वही इबलीस आया फिर बुजुर्ग की शक्ल में, कहा देखो बहुत बड़ा मामला हो जाएगा, अगर तुम ये मालूम हो गया तो पूरी कौम तुम्हारे साथ क्या करेगी। कहा क्या करूं? कहा इसका गला दबा दो, मार दो और दफन कर दो, घर में किसी को पता भी नहीं चले।
अरे भाई साहब एक गुना फिर दूसरा गुना, ओ शिट,
उसने कत्ल कर दिया उस लड़की को और दबा दिया अंदर, जमीन साफ कर दिया। जब चारों भाई तिजारत से वापस आए, पूछा कहाँ है हमारी बहन? कहा वो बीमार हो गई थी, मैंने उसको बहुत इलाज किया, इंतकाल कर गई, कब्रिस्तान में दफन किया, एक झूठी कब्र दिखा दिया। वो रोए धोए हो गई, बात खत्म। लेकिन क्या यहीं पर सिलसिला खत्म हो जाता है? चंद दिनों के बाद उन भाइयों के पास ये इबलीस आया, कहा ये आबिद झूठ बोलता है, ये जो इबादत करने वाला मक्कार है, ये झूठ बोलता है, तुम्हारी बहन से उसने मुंह काला किया, हमल ठहरा, तो उसके बाद उसने मार करके यहीं घर में दफन किया।
लो उसको भी बढ़ा दिया गया।
उन्होंने खोद करके देखा तो लाश का पुराना बकिया मिल गया। अब वो वावेला मचा कि बाहर आने के बाद उसको सोमा से बाहर खींचा गया, उसके कपड़े फाड़े गए, उसके बाल नोचे गए, मुंह काला किया गया, पूरा गांव टूट पड़ा, उसका सोमा तोड़ डाले और उसके बाद फिर उसको फांसी पर चढ़ाया गया। फांसी पर जब चढ़ाया गया तब फिर इबलीस आया। इबलीस आया, कहा कि बहुत बुरी हालत हो गई तुम्हारी, मुझे अफसोस है, मुझे अफसोस है, लेकिन मैं तुझे बचा सकता हूं, बचा सकता हूं, मैं तुझे यहां से निकाल सकता हूं, मेरे पास ताकत है। कहा क्या करना होगा बता दे।
इस इबलीस ने कहा बस तू ये कह दे कि तेरे लिए सजदा जायज़ है, यानी अपने लिए कहा कि तू मुझे ये समझ ले कि मैं आज़ाद करूंगा तो तू मुझे सजदा करेगा। कहा हाँ, बिल्कुल करूंगा, सजदा करूंगा। कुफ्र कर दिया, इसी वक्त उसको फांसी पर चढ़ा दिया गया, शैतान भाग गया। जिसकी इब्तिदा इबादतों से शुरू हुई थी, इन्हीं नजरों का धोखा था कि कुफ्र पर मौत हो गई। ये हिकायत भी मौजूद है। मैं इन बच्चियों से भी कहता हूं कि तुम अच्छे घरों की होंगी, अच्छे ख़ानदानों की होगी। बहुत सारी लड़कियां ये दलील देने लग जाती हैं कि हम उनको सही रास्ते पर लेके आ जाएंगी, वो मुसलमान बन जाएंगे, फलां हो जाएंगे। Tableegh का इतना ही शौक है तो मुझसे राब्ता करें, बहुत सारे मैदान हैं, मैं भेजूंगा Tableegh के लिए। सिर्फ और सिर्फ किसी एक लड़के पर ये इन तर, इस तरह के हालात बसा औकात हमने देखा है कि तुम्हारा दीन खतरे में आ गया और कुफ्र पर मौत हो गई, कुफ्र पर मौत हो गई। अभी अभी चंद महीने पहले, छह सात महीने पहले का एक वाकया गर्दिश कर रहा है, अखबारात की सुर्खी भी बना और बहुत सारे सोशल मीडिया पर यह गर्दिश भी करती रही बात। मध्य प्रदेश के किसी इलाके की एक नौजवान लड़की अपने घर छोड़कर भागी थी इसी तरह से, और उसके घर गई, सबको छोड़ दिया, चार महीने उसके साथ नहीं गुजारा। एक दिन उसने सिर्फ ये कहा था कि मुझे शाम में घुमाने क्यों नहीं ले जाते, इसी बात पर झगड़ा शुरू हुआ, यहां तक पहुंचा कि उस गैर मुस्लिम ने इस औरत को गला घोट के मार दिया।
ओ भाई,
लड़की मुसलमान थी, घर वापस आ नहीं सकती थी, मर गई। और रो धो करके घर वालों ने कहा कि बीमार हो गई थी, हमने वही वाकया हुआ। लेकिन पुलिस को बाद में शक हुआ, तफ्तीश शुरू की, थर्ड डिग्री लगाया तो सब बोल दिया, कहा कि ऐसा ऐसा हुआ था और मैंने मार दिया है, मैंने मार दिया है। अजीज़ान गिरामी, पोस्टमार्टम आने के बाद पता चला दो महीने के बाद कि इस लड़की को इन्होंने इस तरह से मार दिया था। मैं उन बच्चियों से कहता हूं जो अपने घरों की इज्जत को लेकर के निकल जाती हैं। आज मैं इसी बात की तरफ आना चाहता था, आओ तुम्हें मैं मिसाली खवातीन की वो जिंदगियां बताऊं जिनके ऊपर मक्का वालों ने मजालिम के पहाड़ ढा दिए, क्या नहीं किया। उस सैयदा सुमैया को लाखों सलाम, जिनको घर से गिरफ्तार करके मक्का के काफिरों ने बीच बाजार में लाया और घोड़े की टांगों से बांध दिया। कहा सुमैया छोड़ दे अपने दीन को, अगर ख्वाहिशात उन औरतों के दिलों में भी होती तो छोड़ देती।
ओ
मक्का के बड़े बड़े रईस उनको अपनाने के लिए तैयार थे, बड़े बड़े पैसे वाले अपने लिए अपने घर को उनको बुलाने के लिए तैयार थे। सैयदा सुमैया उस वक्त भी अहद अहद कहती रही, मेरा अल्लाह एक है, मेरा अल्लाह एक है, इसके अलावा मैं किसी बात का इकरार नहीं करूंगी। उनको इतना मारा सैयदा सुमैया को, अबू जहल खबीस मरदूद ने उनकी शर्मगाह पर नेज़ा मार करके उन्हें शहीद किया। तुम्हें मालूम है पूरी इस्लाम की तारीख उठा करके देखना, इस्लाम में सबसे पहले शहीद होने वाली अगर कोई है तो सैयदा सुमैया है।
वो औरत है जिन्होंने जान पेश कर दिया, दीन नहीं दिया, दीन नहीं बेचा। हजरत फ़कीहा, हजरत नहदिया, हजरत जुन्नैरा, ये वो सहाबियात हैं जो बांदियां थीं या गुलाम थीं, लेकिन बहुत मारी गई हैं, बहुत तकलीफ उठाई गई। अब तक तुम हजरत बिलाल हबशी का ही सुनते रहे ना, हजरत खब्बाब का सुनते रहे, हजरत नहदिया का सुनो, हजरत जुन्नैरा का सुनो, हजरत फ़कीहा एक ऐसी सहाबियां हैं जिनको खुद हजरत उमर मारते थे ईमान लाने से पहले, इतना मारते थे कि थक जाते थे, थक जाते थे, और बैठ करके कहते कि मैं तुझे इसलिए नहीं छोड़ा हूं कि तुझ पर रहम आ गया, इसलिए छोड़ा हूं कि मैं थक गया हूं। हजरत फ़कीहा उस वक्त भी कहती, उमर अगर तू ईमान नहीं लाएगा तो फिर तुझे हर मार के बदले अल्लाह की बारगाह में जवाब देना पड़ेगा, और अगर तू ईमान ले आता है तो ये मुझ पर जितने मार मारा है सब माफ हो जाएंगे। उस वक्त कहती थी हजरत फ़कीहा, कौन औरत है जो मार खाने के बाद ये कहे कि तू ईमान ले आ जा? कौन है? ये एक बांदी थी हजरत फ़कीहा। हजरत जुन्नैरा एक सहाबी ऐसी है मक्का की, इन्होंने हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के बाद मक्का वालों ने इतने ताने दिए इनको, इतने ताने दिए। एक वक्त ऐसा भी आया कि बीमार होकर के इनकी आंखें चली गईं। अब ताने देने वालों को और बड़ा मौका मिला, और बड़ा मौका मिला। पूरे मक्का वाले ये कहने लगे, जुनैरा देखो, लात और हुबुल और उज़्ज़ा जो हमारे खुदा हैं, इन्होंने तुझे वो क्या कहते हैं, शराब दे दिया। ये लोग कहते हैं शराब दे दिया, जिस तरह से भी कहते हैं कि बद्दुआ लग गई हमारे खुदाओं की, तुझे तेरी आंखें चली गई। हजरत जुनैरा टस से मस नहीं हुई, मुस्कुराती थी और कहती थी, मेरी आंखें जिसने दिया था उसने लिया, तुम्हारे खुदाओं को तो अपने आसपास की भी खबर नहीं होती,
<laughs>
उनकी खुद की आंखें नहीं दिखती, वो मेरी आंखें क्या लेंगे। दूसरे औरतें बहुत जल्दी इन बातों की तरफ आ जाती हैं, अरे कहीं ऐसा तो नहीं है कि हकीकत में जो कह रहे हैं कि फलां की बद्दुआ लग गई, अब शगुन हो गया, फलां हो गया। उनकी आंखें चली गई थी तब भी वो ईमान पर कायम थी। यहाँ बच्चे रोने लग जाएं, तीन चार दिन सताने लग जाएं तो आ जाते हैं, कहा कि हजरत हमने सुना है कि इसका नाम कोई सख्त हो गया है, इसकी वजह से ये ऐसा सता रहा है, परेशान कर रहा है। पूछा नाम क्या है? कहा हुसैन है। कोई सख्त नाम है? वो औरतें भी आई जिन्होंने अपनी बच्चियों का नाम ज़ैनब रखा, कहा हजरत नाम का तो कुछ असर नहीं हो रहा है। माज़ अल्लाह रब्बिल आलमीन, इस्लामी नाम रखे हो, अंधविश्वास कहां से तुम्हारे अंदर आया है? हाँ, बुरे नाम अगर रखे हो तो फिर बदलो, लेकिन इस्लामी नाम अगर हैं तो बीमारियां तो आती जाती रहती हैं। नामों से बीमारी अगर आनी होती, नामों से ही जानी होती, तो शायद सारी दुनिया वाले एक ही नाम रखते, आज एक ही नाम रखते कि हाँ जो साफ सुथरा हो, जिसका जिस नाम से कभी बीमारी नहीं आती हो, सारे लोग वही नाम रखते।
ऐसा नहीं है। ये इस तरह की अंधी अकीदतें जो दाखिल की गई। हज़रत ज़ुनैरा, इस सहाबिया से हमें मिलता, आंखें चली गई तब भी वो ईमान पर इस तरह कायम थी और कहती मुझे ईमान लाने की वजह से आंखें नहीं गई हैं, तुम्हारे खुदाओं को आसपास का होश नहीं होता, वो मेरी आंखें क्या लेंगे। हज़रत उम्मे शरीक एक सहाबिया ऐसी हैं, मक्का वालों ने, उनके ख़ानदान वालों ने, उनके ददियाल ननिहाल दोनों ख़ानदानों ने मिलकर के क्या किया जानते हैं?
सही बात है।
हज़रत उम्मे शरीक को कड़ी धूप में खड़ा किया, ऐसी धूप में कि जो रेतीली जमीन है खुले मैदान में उनको खड़ा करते और अगर वो आगे बढ़ती तो कोड़े से मारते, उसी मैदान में खड़ा करते।
अरे।
कितनी देर? घंटा दो घंटा नहीं, तीन दिन तक खड़ा रखा। भूख और प्यास की शिद्दत की वजह से उनकी आंखें बाहर आने लग गई थी।
अरे भाई साहब।
हज़रत उम्मे शरीक, ये भी सहाबियां हैं, उस कड़ी धूप में, आज मक्का की धूप जानते हैं आप पचास डिग्री के ऊपर जाती है, पचास डिग्री के ऊपर, शायद आप पैंतीस चालीस डिग्री में ही परेशान हो जाते हैं, पचास डिग्री से ऊपर की धूप बर्दाश्त करती हुई गर्म रेत पर खड़ी रही तीन दिन तक।
हम्म।
तीन दिन के बाद वो कहने लगे कि तू अपने खुदा को छोड़ दे, छोड़ दे। हालत ऐसी हो गई थी कि कानों में आवाज तक नहीं आ रही थी।
अरे।
मैंने रिवायत पढ़ा, आंखें भीग गई। हज़रत उम्मे शरीक पूछने लगी क्या कह रहे हैं, तो उन्होंने इशारा करके कहा एक को जो तू मानती खत्म कर दे। कान सुनाई नहीं दे रहे, आंखें बाहर आ चुकी हैं, जिस्म तप रहा है, पैरों में छाले पड़ गए। तब वो पुकार करके कहती अल्लाह अहद, अल्लाह अहद, अल्लाह एक ही है, एक ही है। कोड़े मार मार करके उनको जख्मी कर दिया था हज़रत उम्मे शरीक रदी अल्लाह ताला अन्हा को। और जानते यही वो सहाबिया हैं हज़रत उम्मे सुलैम। कितनी सहाबियात की मैं बात तुम्हारे सामने रखूं। हज़रत उम्मे सुलैम एक वो सहाबिया हैं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके घर आराम करने के लिए जाते थे, जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम धूप के या गर्मी से पसीने होते तो वो कतरे जमा करके रखती थी। ये हज़रत अनस की माँ है जिन्होंने हुजूर के पसीने को जमा कर रखा खुशबू के लिए, और रिवायात ये बताती हैं उनकी सात पुश्तों तक वो खुशबू आती थी। वो उम्मे सुलैम जब उनसे निकाह के लिए अबू तलहा ने पैगाम भेजा, वो ईमान लाए हुए नहीं थे, ईमान लाए हुए नहीं थी। आज के हालात के मुताबिक मैं अर्ज कर रहा हूं, उम्मे सुलैम क्या कहती हैं, अबू तलहा को बहुत पसंद करती थी, खूबसूरत थे अबू तलहा, बहुत ही कड़ियल जवान भी, और उम्मे सुलैम उनको पसंद करती थी, निकाह हो जाए।
सामने से अबू तलहा आए, उम्मे सुलैम निकाह कर लेते हैं हम। उम्मे सुलैम ने कहा मेरी पसंद अपनी जगह पर, तुम खूबसूरत हो अपनी जगह पर, तुम कड़ियल जवान हो अपनी जगह पर, मगर मेरा ईमान मेरे साथ है। क्या ऐसा हो सकता है कि मैं अल्लाह को एक मानती हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल मानती हूँ, मेरा तुम्हारे से निकाह कैसे हो सकता है? अगर तुम ईमान नहीं लाए तो हमारी ज़िंदगी में कभी मिलाप नहीं हो सकता। हज़रत उम्मे सुलैम की दावत पर हज़रत अबू तलहा ईमान लाए, और ईमान लाए तो सिर्फ निकाह के लिए नहीं लाए, हुजूर के जानिसार बन गए और अशरा मुबशरा सहाबा में दाखिल हुए हैं। ख़वातीन का ये भी किरदार है अज़ीज़ान गिरामी, वो ऐसे नहीं कि पसंद आ गया जवान तो घर से भाग कर निकल पड़ी, चाहे कहीं पर भी जा कर के शादी रचाना पड़े। माज़ अल्लाह, उन बच्चियों की ज़िंदगी पर मुझे बड़ा अफसोस होता है जिन माँ बाप की इज्जत को मिट्टी में मिला करके फ़ख्र करती हैं। ये सब कहाँ से हो रहा है जानते हैं? ये सब इसी टेलीविज़न से, इंटरनेट से और सीरियलों से। आज पूरी दुनिया मिला करके ऐसी चीज़ें दिखाना चाह रही है। मुझे कल ही हमारी एक खातून ने ये कहा था, बताया था कि सबसे ज़्यादा अभी फ़िलहाल औरतें पाकिस्तानी सीरियल और वहाँ के टेलीविज़न से नशर होने वाली फिल्मों वगैरह को देखती हैं। मुझे इसकी खबर नहीं थी, लेकिन अगर इस तरह का माहौल वहाँ से पेश किया जा रहा है तो मैं तो कहता हूँ कि इन तमाम चीज़ों पर बंदिश लगानी चाहिए।
बहुत सही वीडियो थी यार, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी। Kis Insan Ke Jism Me Shaitan Aata Hai, एकदम पूरा बहुत अच्छे से इन्होंने क्लियर करा था कि शैतान का, मैंने स्टार्टिंग में बताया था कोई रूप तो होता नहीं है ना, वो किसी के भी रूप में आता है। जैसे कि वो इबलीस वाला जो वाकया था कि एक बंदा रोज नमाज पढ़ता था, इबादतें करता था ये सब, लेकिन उसका दिमाग जो फेरा ना उसने भाई साहब सब मिट्टी में मिल गया, उसका जीवन भी चला गया था। बहुत अच्छा वीडियो था यार ओवरऑल। आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताएं। आपकी कोई और रिकमेंडेशन है आप चाहते हैं जिस पर रिएक्शन हो तो आप उसके लिए भी कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें दोस्तों के साथ और इस वीडियो को लाइक करें। और आप चाहते हैं आपको फ्यूचर में भी ऐसे और रिएक्शंस मिलते रहें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के रिएक्शन में बस इतना ही, मिलूंगा नेक्स्ट और किसी रिएक्शन में। तब तक के लिए thank you so much for watching. Bye bye guys, see you guys, take care guys.